हलो दोस्तों, वन वर्ड में आपका स्वागत है, मेरा नाम बैबाउ है और आज का हमारा वर्ड आफ तर दे है इंब्रोलियो तो आईए, सबसे पहले हम सीखते हैं इस वर्ड को प्रिनाउंस कैसे करना है तो हम बोलेंगे इंब्रोलियो, मेरे साथ repeat करिए इंब्रोलियो, यहाँ पर जो जी आ रहा है वो पूरी तरह से silent है तो हम बोलते हैं Imbroglio Imbroglio का हिंदी में मतलब होता है ULJAN, जनजट तो ऐसी स्थिति जो कि बहुत confusing होती है बहुत परिसानी वाली होती है उसको हम English में Imbroglio बोलते हैं तो चलिए अब हम एक example लेते हैं और समझते हैं Sword को हम sentence में कैसे use कर सकते हैं तो हम बोल सकते हैं You love her and she loves him and he loves somebody else This situation will be called as Imbroglio इसका हिंदी में मतलब हुआ आप किसी लड़की से प्यार करते हो वो लड़की किसी और लड़के से प्यार करती है और वो लड़का किसी और से प्यार करता है तो ऐसी स्थिति बहुत confusing होती है तो इसको हम इंगलिस में बोलते हैं Imbroglio तो दोस्तों यहां आपने सीखा Imbroglio word क्या है और उसको हम sentence में कैसे use कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीचिए अगर आपके पास कोई और अच्छा example है तो हमें comment में बताइए और हमारे चैनल One Word को subscribe कीजिए Thank you